नमस्कार दोस्तों, मैं जयप्रकाश सिंह आप सभी का अपनी कहानी में स्वागत करता हूँ। आपके सामने एक सच्ची और अजीब कहानी लेकर आया हूँ, जिसका प्रभाव आज भी घटना स्थल पर महसूस किया जाता है। एक ऐसे रेलवे स्टेशन की कहानी जो एक भूतिया लड़की के कारण बयालीस साल तक बंद था। वहाँ से अनेकों ट्रेनें गुजरती, परंतु रुकती नहीं थी। समस्त यात्री उस स्टेशन से आने से पहले ही ट्रेन की खुली खिड़कियाँ और दरवाजे बंद कर लेते थे और ट्रेन ड्राइवर गाड़ी का स्पीड बढ़ा देता था। कहानी की शुरुआत होती है 1960 ईस्वी से, जहाँ पश्चिम बंगाल का हर छोटा गांव रेलवे से जोड़ा जा रहा था। वहीं पुरुलिया जिला का एक छोटा सा गांव begun kodar, जो पुरुलिया से लगभग 35 किलोमीटर दूर था, अभी तक रेलवे सुविधाओं से वंचित था। स्थानीय एमएलए और नेताओं के प्रयास से begun kodar में भी रेलवे स्टेशन बनाने का कार्य आरंभ हुआ और लगभग दो वर्षों में तैयार भी हो गया। उन्नीस सौ बासठ ईस्वी में यह रेलवे स्टेशन पूर्ण रूप से चालू कर दिया गया। शुरू के पाँच सालों में किसी प्रकार की कोई परेशानी नहीं हुई, परंतु उन्नीस सौ सड़सठ में वहाँ एक नए स्टेशन मास्टर मोहन की पोस्टिंग हुई, जो पास के रेलवे क्वार्टर में रहते थे। एक शाम की बात है, जब वह रेलवे प्लेटफॉर्म पर टहल रहे थे, तभी उन्होंने प्लेटफॉर्म के आउटर साइड में एक लड़की को दौड़ते हुए देखा, जो कुछ ही समय में ओझल हो गई, परंतु उन्होंने उस पर ध्यान नहीं दिया। ठीक दूसरे दिन जब वह किसी एक्सप्रेस को हरी झंडी दे रहे थे, तब उन्होंने ठीक उसी लड़की को उस एक्सप्रेस के साथ दौड़ते हुए देखा और फिर कुछ ही समय में वह लड़की उनके आंखों से ओझल हो गई। इस बार वह बहुत डरे हुए थे। उन्होंने समस्त रेलवे कर्मचारी को इस घटना के बारे में बताया, परंतु किसी ने इसका यकीन नहीं किया। शायद उनको लग रहा होगा कि नहीं, यह स्टेशन मास्टर यहाँ से ट्रांसफ़र जाना चाहते हैं, इसलिए यह कुछ बेतुकी कहानियाँ बना रहे हैं। परंतु ठीक तीसरे दिन जो हुआ वह कल्पना से परे था। जब वह किसी एक्सप्रेस को हरी झंडी दे रहे थे जो वहाँ रुकने वाली नहीं थी, तब उन्होंने देखा कि वह लड़की उस ट्रेन के आगे पटरी पर उससे भी तेज दौड़ लगा रही है और उनके समीप पहुँचते पहुँचते वह लड़की गायब हो गई।
इस घटना का बहुत ही गहरा असर उनके दिमाग पर पड़ा और उन्हें पास के अस्पताल में भर्ती कराया गया और ठीक तीसरे दिन उनकी मृत्यु हो गई। यह घटना पूरे रेलवे स्टाफ में आग की तरह फैल गई और रेलवे स्टाफ भी डरने लगे और यहाँ से शुरू हुआ एक डर का सिलसिला। कर्मचारी शाम होते ही वहाँ से निकलने का बहाना ढूँढने लगते थे। इसी बीच दूसरे स्टेशन मास्टर की पोस्टिंग हुई और वह अच्छी तरह इस घटना के बारे में अवगत था। चूँकि स्टेशन मास्टर की एक बड़ी ज़िम्मेदारी होती है, समस्त रेलवे गतिविधियों का ध्यान रखना होता है और यह एक ऐसा पोस्ट है जो रेलवे स्टेशन पर सबसे ज़्यादा समय बिताता है। दूसरे स्टेशन मास्टर के साथ भी कुछ ऐसा ही हुआ। उसे पेड़ के ऊपर चढ़ती वह लड़की दिखी और फिर ओझल हो गई। उसने समस्त स्टाफ को इस घटना के बारे में बताया और सभी में डर का माहौल बन गया। अब उस लड़की का दिखना आम बात हो गया था। कुछ कर्मचारियों ने उसे ट्रेन के ऊपर दौड़ते हुए भी देखा था। रेलवे स्टाफ ने उसे ट्रेन के ऊपर दौड़ते हुए भी देखा था। डर का आलम ऐसा था कि कुछ रेलवे कर्मचारी दूसरे स्टेशन मास्टर के साथ स्टेशन छोड़ भाग खड़े हुए। रेलवे प्रशासन द्वारा दूसरे स्टेशन मास्टर के साथ कुछ कर्मचारियों को बर्खास्त कर दिया गया और तीसरे स्टेशन मास्टर की पोस्टिंग हुई। परंतु तीसरा स्टेशन मास्टर भी पहले से ही अवगत था। वह रेलवे प्रशासन को सूचित करता है कि जब तक कोई ट्रेन नहीं आती तब तक सब कुछ ठीक रहता है, परंतु ट्रेन आते ही वह लड़की ट्रेन के साथ दौड़ने लगती है। समस्त रेलवे स्टाफ इसे देख बीमार हो रहा है और इनके जान को भी खतरा है। उसे कहीं भी पोस्टिंग दे दी जाए, परंतु वह begun kodar में ड्यूटी नहीं करेगा। धीरे धीरे डर का माहौल पूरे गाँव में फैल गया। लोग स्टेशन पर आना बंद कर दिए और रेलवे कर्मचारी भी पूर्णतः रेलवे स्टेशन को खाली कर दिए। अब वह एकमात्र भूतिया स्टेशन बन गया जो बिल्कुल वीरान हो चुका था। कोई गाँव वाला निडर कभी शाम को उधर से गुजरता तो कहीं ना कहीं उन्हें वह आत्मा दिख जाती थी। कई लोगों ने उसे स्टेशन पर, पेड़ पर और पटरी पर भागते हुए देखा। रेलवे प्रशासन के बहुत कोशिशों के बाद भी कोई कर्मचारी वहाँ जाने को तैयार नहीं था। एक समय ऐसा आया जब ट्रेनें आती और रुकती थी, परंतु न ही उनसे कोई उतरता और न ही कोई चढ़ता था। अब गांव वाले भी 35 किलोमीटर दूर पुरुलिया जंक्शन जाकर ट्रेन पकड़ने लगे। अंततः रेलवे ने यह निर्णय लिया कि इस स्टेशन को पूर्ण रूप से बंद कर दिया जाए और यहाँ ट्रेनों का रुकना बंद हो गया। इस तरह उन्नीस सौ सड़सठ में यह रेलवे स्टेशन पूर्णतः बंद हो गया। दुनिया के इतिहास में यह पहला रेलवे स्टेशन था जिसे रिकॉर्ड में भूतिया रेलवे स्टेशन घोषित किया गया। कारण में लड़की के भूत को बताया गया। चूँकि उस समय इसका हेडक्वार्टर रांची में हुआ करता था, अतः झारखंड के तत्कालीन डिप्टी चीफ मिनिस्टर ने यह घोषणा की कि वहाँ पर एक लड़की की भूत है जिसे देखकर लोग बीमार हो रहे हैं, हमें पूर्णतः रूप से इसे बंद ही रखना चाहिए। अब यह डर का सिलसिला पूरे राज्य में फैल गया। जब भी कोई ट्रेन उस स्टेशन से होकर गुजरती तो यात्री पूरी ट्रेन की खिड़की और दरवाजे बंद कर लेते और ड्राइवर ट्रेन की स्पीड को बढ़ा देता ताकि जल्दी से वह इस स्टेशन को पार कर जाए। भूतिया रेलवे स्टेशन से प्रसिद्ध begun Kodar रेलवे स्टेशन को देखने के लिए अब दूर दूर से लोग आने लगे, परंतु सूर्यास्त होते ही अपने घर को चले जाते और कई पर्यटन एजेंसियां इसके नाम पर खूब पैसा भी छापने लगी। जब यह खबर देशव्यापी हुई तब रेलवे प्रशासन पर सवाल उठना भी शुरू हो गए। तभी एक para normal activity monitor team गठित की गई जिसमें कुल 11 लोग शामिल थे और उन्हें इस स्टेशन पर पूरी रात गुजारनी थी और यह सत्यापित करना था कि वहाँ पर भूत प्रेत आत्मा है या नहीं। वहाँ के स्थानीय गांव वालों ने इसका घोर विरोध किया। इसके बावजूद यह टीम अपने अत्याधुनिक उपकरणों के साथ यहाँ पर रात भर रुकी, लेकिन उन्हें कोई ठोस परिणाम नहीं मिला। अपनी रिपोर्ट में यह टीम begun Kodar पर किसी भी प्रकार की बुरी आत्मा न होने की पुष्टि की। इसके बाद स्थानीय नेताओं द्वारा केंद्र को एक पत्र लिखा जाता है जिसमें उस स्टेशन को दोबारा खोलने की सिफारिश की जाती है। उस समय के रेलवे मिनिस्टर ममता बनर्जी के प्रयासों से 2009 के अंत में इस रेलवे स्टेशन को फिर से खोला जाता है और पूरे बयालीस साल बाद उस रेलवे स्टेशन पर पुनः रेलवे कर्मचारी बहाल किए जाते हैं और धीरे धीरे लोगों का आना जाना शुरू हो जाता है। परंतु आज भी शाम पाँच बजे से पहले सभी कर्मचारी स्टेशन छोड़ देते हैं और लोगों का आना जाना बंद हो जाता है और कई लोग आज भी वहां आत्मा देखने की पुष्टि करते हैं। कुछ समय पहले हमारे देश के प्रसिद्ध नेशनल न्यूज़ चैनल के रिपोर्टर्स वहां गए थे उनके पास अत्याधुनिक उपकरण थे और उन्होंने इस केस का छानबीन किया था और उनके साथ क्या-क्या हुआ वह मैं आपको शेयर कर रहा हूँ। वह आत्मा आज वहाँ है या नहीं इसकी पुष्टि मैं तो नहीं करता, लेकिन वहाँ के स्थानीय आज भी उसे वहाँ देखने का दावा करते हैं।
करें।
हाँ लेकिन लाइट जली थी।
हाँ नहीं।
आपको लगा कि किसी ने पीछे से पुश किया है। मेरी तबीयत इतनी खराब हो रही है और क्या फिर हो सकता है, फिर हो सकता है इट कुड हैपन अगेन.
हमने फिर से कोशिश की। किसी सवाल पर लाइट जल रही थी और किसी पर नहीं। कुछ समझ नहीं आ रहा था। यहाँ कोई हाई टेंशन वायर भी नहीं था, यानी ये रीडिंग भी फॉल्स नहीं थी। हमने इस बार एक सदियों पुराना तरीका अपनाया।
आप जो भी हैं, आप जो भी हैं जिनकी डेथ हुई थी यहाँ पे, क्या आप चाहेंगे इस दुनिया में अगर आपको लगता है फंस कर रह गए हो, क्या आप रोशनी की तरफ जाना चाहोगे? क्या आप रोशनी की तरफ जाना चाहोगे? आप रोशनी की तरफ जाइए। आप रोशनी की तरफ जाना चाहोगे? आप यहाँ फंस कर रह गए हो।
हम रहस्य जानने की कोशिश में लगे थे और इस बात से अनजान थे कि कोई पीछे से हमारी ओर बढ़ रहा है।
डैमेज।
देखना रोशनी देना वहाँ पे। हाँ। अरे वही तो देख रहा हूँ, देखो इधर देखो ना यार।
सर आप देख, आप मेरे हिसाब से सर यहाँ चलना, यहाँ से चलना ठीक है।
ओह गॉड, जंगल है यार, भूत प्रेत से तो मुकाबला कर सकते हैं लेकिन सांप से कैसे करेंगे भाई। मैं अब और इन्वेस्टिगेशन यहाँ नहीं कर सकता। यहाँ सिग्नल मिला है, यहाँ पे तबीयत खराब हुई है, यहाँ पर मशीन में सिग्नल आया है, सब कुछ हुआ है, लेकिन सांप का रिस्क अब मैं नहीं ले सकता। आई नीड टू लीव, मुझको जाना पड़ेगा हर कीमत पे यहाँ से, कुछ भी करके।
मैं भी ये रिस्क, मैं भी ये रिस्क नहीं लेना चाहता सर।
हाँ अब यहाँ पे और रिस्क नहीं लिया जा सकता। Let's just move out of here.
स्थानीय गाँव वालों के अनुसार यह वही लड़की है जो घटना से कुछ दिन पहले ट्रेन के चपेट में आकर कट गई थी। आज भी उसकी आत्मा उस ट्रेन स्टेशन पर भटकती है।